नमस्कार आप देख रहें यूट्यूब चैनल GSMP क्लिनिक और न्यूज में आपका स्वागत है आज हमारे जो भीवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, कमेंट करते हैं, सेर करते हैं उन लोगों को GSMP क्लिनिक और न्यूज यूट्यूब चैनल क्योर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का स्वागत है आज का खास वीडियो CAD के जो विद्यार्थी हैं, CAW को विद्यार्थी हैं या सर्टिफिकेट इन एड्वेदिक थिर्यपी के जो विद्यार्थी हैं, एड्मिशन लिये हैं, अथ्वा लेने के सोच रहे हैं, अथ्वा उपरहाई पुरी कर चुके हैं, अथ्वा ओ किसी तरह के प्रश्ण से ओ गुजर रहे हैं हमारे एक भीवर्ष ने, ओ एड्मिशन तो ले लिये, और बीच में उनको किसी कारण से, CAD करने का मन नहीं कर रहा था उन्होंने मेरे वार्ष नमबर, मेरे पर्शनल नमबर पर फोन किया कि सर बताईए कि जो मैं NIS में, CAD के लिए जो कोर्स के लिए हम फी जमा किये हैं कि I return हो सकता है तो हमने बोला कि कोई भी काम आप सोच समझ के करेंगे तो बहुत आच्छा रहेगा बिना समझे, आप कहें भी फी जमा कर देंगे और फिर return मांगेंगे तो बहुत असंभाश अलगभव हो जाता है चुकि फी आप जो जमा करते हैं, एन आयोस के परधान कर जाले दिली में चला जाता है अब उसे return करना इतना सार नहीं रहता है मुझे भी इस तरह के प्रश्ण का जबाम मालूम नहीं है यदि आप लोगों में कोई C.A.D. के विद्यार्थी है कोई मेरे YouTube चैनल को देख रहे है इसका उतर मालूम है तो आप हमें comment box में परतिकिरिया आवस दे और लिखे कि यह ऐसा संभाव है कि फिस return हो सकता है मुझे जाग देहां तक जनकारी है फिस return नहीं हो पाता है यह लंबी परकिरिया हो जाएगी और यह संस्था में चले जाने के बाद में return होना मुश्किल सा रहता है उसमें अगर coaching fees, tuition fee लिया गया है यदि आप नहीं परना चाहते हैं तो यह संभाव है कि आपका परहाई का coaching में से कुछ आप जितने दिन परहे हैं card को लोटा दिया जाए लेकिन जो fee होता है NIS का ऐसा हमें नहीं लग रहा है कि वो लोटेगा तो इसलिए और हमने एक प्रश्न भी किया था कि आप fees क्यों लोटाना चाहते हैं क्यों नहीं CID करना चाहते थे हैं तब viewers का यह जवाब था कि मैं उसमें DHMS करना चाहते हैं हमने कहा कि DHMS तो कुर्स कब कब बंद हो गया है मात्र पांच सल का सरे पांच सल का कुर्स चल रहा है CID का कुर्स चल रहा है DHMS को भी कुछ समप्त करी जाता है तो जो उत्र उन्हें बोला पता भी लोग नहीं कर पा रहा है कि आपका यह DHMS चल रहा है कि नहीं चल रहा है तो किर्पया ऐसा ना करें कहीं भी एड्मिसन लें तो आप सोच समझ कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा नहीं तब पैसे और समय दोनों की बरबादी होगी अगर एड्मिसन नहीं लिए है तो उसमें जरूर नहीं है कि आप इसी साल में परिक्षा पास करें आपको पूरे 5 साल का समय आपके अंडर में रहता है आपको 5 साल में ये कूर्स कंप्लीट करनी रहती है मैं आशा करता हूँ कि आज के जनकारी आप लोगों को काफी आशा लगा होगा यदि आशा लगा है तो कि आप मेरे चैनल को लाइक करें तो फिस लवटाना बहुत मुश्किल गहता है खाना कोई भी व्यक्ति खा लिया है उसे जैसे कि उसे अब निगलवाना बहुत अब आप समझ सकते हैं कि कोई विची निगल गया है कोई चला गया है कितनी प्रोब्लम होती है तो आप सोच समझ कर आप बिल्कुल एड्मिशन ले लिये हैं तो आपको अभी हवराई नहीं है थोरा दिन के बाद में आप उसे पांच साल का समय है आप ले सकते हैं अची चीज है तो कोई प्लानिंग के साथ आप एड्मिशन ले तो आपके हक में बहुत आचा रहेगा अनियथा आपको भटकने पर सकता है अब मैं बात करता हूँ जो बिमारी है यूट्यूब चैनल से जो उस बिमारी का हमदवा बताते हैं यह दिव ठीक नहीं होता है तो क्लिनिक में आकर ही अपना इलाज कर आएंगे तो बनिया रहेगा चुकि बिना सिम्टम को लिए इलाज करना बहुत ही कठिर रहता है तो आप एक बिमारी बताते हैं हो सकता है उसका साथ साथ अन बिमारी भी हो तो दिखाएंगे तसारी मिमारी को ठीक करना समभ रहता है सबसे ज़्यादे लार बहने पर भीव हमें मिरा है प्रश्ण भी बहुँ ज़्यादे आता है और CAW और आइडवेदी के जो certificate in आइडवेदी थिरेपी है उसे भी बहर कर CAW कि कोर्स सम्वंधित आपको ज़्यादे कॉल आते हैं और उसके बारे में विद्यार्थी ज़्यादे question करते हैं आप समय सकते हैं कि CAW कितनी लोग पिढ़िये कोर्स हो गई है आज के लिए तो आप practice जिसमें करने चाहिए करें आप एलोपैथ होमियोपैथ अईरवेद में भी सारे certificate आप ले सकते हैं आप अथुराई हो जाएंगे अगर जीरूत पड़ेगा तो एलोपैथ का भी थोरा बहुत परियोग कर सकते हैं चुकि एलोपैथ की जनकारी भी आप चिकित्साइ करें या नो करें जनकारी बहुत जरूरी है हैनि मैं साहम MBBS MD भी थे तो एलोपैथ के विद्वान थे तम उन्होंने याकर होमियोपैथिक चिकित्साइब पत्ति का खोज किया था आप एक ही पैथ ही हुमें पहदिक चिकित्साख ही मने लेकि एलोपैथ में भी जनकारी कोर्स कर लेंगे तो आछा रहेगा संभव सकता अरवेदी का भी कर लेंगे आप डिग्री डिप्लोमा जितने लिए रहेंगे आपके अन्भव का फायदा आपके पूरे मरीज और देश समाज सबको मिलेगा आपको रेस्पेक्ट भी मिलेगा कि आप बहुँ जादे इसमें अध्यान किये हैं और इतने में आप सर्टिफिकेट लिए हैं बहुत सारे चीज आप सर्च करके देख सकते हैं इसकी मैंता है नहीं है आज पूरे दुनिया इंटरनेट के जबाना है कोई भी जनकारी छुपाना असंभव है ना मौंकिन है आप इसमें जरूर सोचे की ऐसा संभव नहीं है कि आपको जनकारी नहीं मिलेगा तो बहुत सारे फिवर्स का प्रशना है अरवेदिक पर भी अपने बनाईए वीडियो तो अरवेद का भी हम जो CID के साथ जन स्वास्त एलोपैस में करते हैं उसके अत्रिक आप पंज कर्म क्या है पंज कर्म चिकत सब पहस्ति से आप को जनकाई रखने चाहिए शरीर किरिया भियान अनअटोमी है फिजी लोजी है यह सभी लोग को पढ़नी जय़ूरी है digestive system है a scletral system है तो यह चीज़कू nervous system है आपको यह सारे चीज़कू आप respiratory system जितने भी system है इसमें आप पढ़ेंगे Сейчас द्याण करेंगे तो कोई भी course करेंगे तो इसका फैदा आपको मिलना ही ते है हार्ट सम्वन्थी पिमारी थोरा सा और हार्ट के आप एनाटोमी को पढ़े तो आपके लिए भहुत फैदा रहेगा तो कोई भी course करने जाए तो इसमें थोरा सा आप वक्त दे सोच समय कर आपेड मिशन ले नहीं तो आपको परसानी बर जाएगी आप कोर्स नहीं करेंगे और फिस जो भर दिये हैं उसकी भरपाई फिर दुबरा होना नमुंकिन सा रहता है हमें जहां तक जनकाई है और आपको किसी भी तरह की कोई परसानी है तो मेरा वाट्सेप नमबर 9801757-5339805757 पर आप बात करके एड्रेस ले सकते हैं अब बहुत सारे ऐसे मेरे विवर्स हैं जो मुंबई में बैठे उन्हें मेरा कोई वीडियो पसंद आया है वो अपने बीमारी के बारे में प्रश्न करते हैं तो दूर के मरीज को आना थोरा कठीर है अब वो आने में भी उनको वक्त लगेगा तो ऐसे मरीज जो दूर दराज के हैं उनका एक हमसमधान कर सकते हैं कोई भी वीमारी को छोड़ दीजेगा तो आगे बढ़ते चला जाएगा तो आपने पुड़े मरीज का आपने उसका वीडियो ग्राफिक कीजिए उसको की अदिकत क्या क्या है सारे चीज को बना कर कोई आपके पास जांश रिपोर्ट है उसे भी बना कर आप वाट्सेप क कुछिस करेंगे जब तक खिला ये जब तक आप हमसे परमान इंटूस का उपचार नहीं लेते हैं देख नहीं पाते हैं तब तक आप खिला सकते हैं और C.A.D. के जो भी विद्यार्थी है वो इनाटोमी पर भी ध्यान दे चूकि इनाटोमी को आप अशास नहीं परेंगे तो अशे मार्प्ष नहीं आएंगे और मेट्शिन को भी बहुत अशे से पढ़नी चाहिए आपको हम मरीज बता दिते हैं पुराने जो मरीज होते हैं बचपन से भी बहुत सरे इसे मरीज मीर जाते हैं जिनको ओटोडिया है कान बह रहा है बचपन सुपचार करते करते आ हैं उनकी कान की चेदरा फट गई और प्रेसंत काना न परा तो होमिपेथिक से पुराने से पुराने कान का बहना बहुत आसानी से ठीक हो जाता है किसी का कान बहे आप उसका उपचार कराईए आपको बिल्कुल ठीक हो जाएगा तो इसमें अप्षन है आपको रोगी मिलेंगे लेकि बसरते की आपको जनकारी से में बहुत बनिया चाहिए यदि आपको जनकारी नहीं होता है तो पैसा रुत्बा नाम जस सभी सोहरत एक साथ नहीं मिलेगा बहुत सारे आमारे विवर्स भोलते हैं कि सर्टिफिकेट कोई है तो दिलवा दीजिये हम कहने चाहते हैं कि सर्टिफिकेट असानी से मिल जाएगा किसी को तो फिर ये ग्रामेन चिकित सक्षले त्षलें से बनने का मतलब नहीं रहेगा आप ही की तरह क्यों नहीं और्人 ड कर सकते हैं हम भी आप कर सकते हैं तो फिर सारे लोग जब सर्टीफिकेट लेना सुरू कर देंगे पिर आप किसे डॉक्टर दोलिएगा तो इसलिए आप बिल्कुल बात दिमाग से निकाल दीजिए कि कि वल सर्टिफिकेट असानी से मिल जाए और उसी पर आपका काम होई ऐसा नहीं होता है आप परहाई करेंगे आपको एनेस परिक्षा लेगा आप उसमें लिखेंगे अच्छे ढंग से लिखेंगे उसके बाद आप परिक्षा पास कर जाएंगे आप रोई थोड़ा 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 परते रहिए सारे प्रश्ण को देखते रहिए परिक्षा आपको पास होने से कोई नहीं रुकेगा मैं विश्वास देलाता हूँ दूर से चीजिए है कि सस्ते में अपना भ हिसकी चाने लगते हैं जो कि आशा नहीं है इस कोर्स को कौम में भी किया जा सकता है लेकिन आपको जनकारी आपको बिल्कुल नहीं हो पाएगा या स्टडी में अगर इमंदारी से कोई आपको टीचर लेक्षर डिसका देगा तो उससे कौस्ट कुछ देना ही परेगा तो इसलिए आप सटीफीगेट के साथ साथ ठोरा सा आपको बहुत अच् precisamente हो जाएगा तो आप बहुत जल्दी में और अपको किल्मिक बहुत जल्दी जम जायेगा मरिजू की संख्याशी हो जाएगी अच्छे जल्कारी रखते हैं तब लेकिन आप चाहते हैं कैसे बी सटीफ को लेलने प्रिक्षा दे कर तो यह समझे कि प्रिक्षा पास करने से आपको केवल सर्टिफिकेट अथोराई तो हो जाएंगे लेकि रोगी ठीक नहीं हो पाएगा उसके लिए आपको स्टडी करने ही परेगी गाइडलाइन भी चाहिए एक्सपेरियेंस चाहिए अब हम लोग जो भी किसी चीज को जिस विद्यार्थी को बताएंगे अपने अनभब बताएंगे कौन सी विमानी में कौन दवा देनी चाहिए कैसे फेल होता है कौन सी दवा सक्सस हो जाएगे दुनिया में अधिकतर डॉक्टर कौन कौन दवा देते हैं काम नहीं करता है उसके बाद हम में कौन सी दवा देनी चाहिए तो ए सब चीज आप सिखेंगे तो आप C.A.D. हो चाहिए C.A.D. के कोर्सों और टी एसिस्टन का कोर्सों कोई भी कोर्सों मन लगा कई मंदाई से अच्छा से प्रिक्टिकल करें नम हुझाए तो कोश्चन करें कोश्चन आप करते रहें कोश्चन करने से बिल्कुल नहीं चके तब आप एक जनकारी अच्छे ले पाएंगे और एक स्मार्ट प्रोफेशनल बनेंगे जिससे आपका देश समाज गाउं सभी को फाइदा मिले तो केबल सर्टिफिकेट लेने के उद्यस न परहें बलकि अच्छे अध्याइन करने के लिए आपको हम लोगों को काफी मेहनद करनी परती है आप लोगों कम हम लोगों को यादे मैटरियल देनी परती है अब इद्याथिक ऐसे हम लोग ट्रेंड करते हैं कि बहुँ अपने पर खरा हो जाए तो हम लोग यूट्यूब चैनल बनाने का मक्सद है कि आप जन स्वास्त या कोई भी कोर्ष करें और कम्याब चिकित्सक बनें कम्याब ट्रेंड स्वास्च करता बनें और क्रोनिक जो असाथ बिमारी है दुनिया इलाज करते करते ठक हार गई है उसमें भी आपका इलाज संभव हो पाए आप बहुत कम लागत खर्च में आप ठीक हो जाए इस तो हमारे यूट्यूब चैनल बनाने का मक्सद पुरा होगा अब आपको समाह में आ गया होगा कि आज का वीडियो बनाने का मुख फूद इस क्या था अब इसी के साथ मैं आपके यूट्यूब चैनल से बिदा लेना चाहता हूँ आपका दिन सुभव जय हिंद जय भारत